आप सभी को मेरा नमस्कार। आज हम फिर आपके सामने हैं बैंकिंग इन इंडिया टॉपिक लेके और हम डिस्कस कर रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन आप देखोगे, पहली क्वेश्चन है कि कौन सी ऐसे इंस्टीट्यूट है या ऑर्गेनाइजेशन है जो कि बैंक्स के जो एटीएम मशीन्स है जिसमें हम लोग डेबिट कार्ड यूज करके पैसे विड्रॉ कर सकते हैं, उसको लिंक करती है, कनेक्ट करती है। यदि आप आंसर देखोगे तो आंसर ये है आपकी National Payments Corporation of India, जो कि ये सारे रिटेल पेमेंट्स और पेमेंट सेटलमेंट को ऑपरेट करती है। और ये National Payment Corporation of India किसके द्वारा बनाया गया है? An initiative of the Reserve Bank of India and the Indian Bank Association. ये दो ऐसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन या संस्था है मिलकर इसको बनाए हैं। और ये किसके तहत पेमेंट करती है? Payment and Settlement Systems Act 2007 के द्वारा ही इसको बनाया गया है, इनकॉर्पोरेट किया गया है और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उसको दिया गया है। और इसकी ये भी जिम्मेदारी है ताकि जो एक पेमेंट एंड सेटलमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, जो अभी डिजिटल पेमेंट की बातें हो रही है डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के तहत, उसको प्रमोट करना, इनकरेज करना, इंस्ट्रूमेंट्स लेके आना ताकि ये डिजिटल पेमेंट सिस्टम को और इजी किया जाए, फैसिलिटेट किया जाए। ठीक है, तो आपको जरूर इसको समझना होगा, याद करना होगा, National Payments Corporation of India. चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो क्वेश्चन है, with reference to the governance of the public sector banking in India, consider the following statements. पहली जो स्टेटमेंट ये बता रहा है कि कैपिटल इन्फ्यूजन, ये कैपिटल इन्फ्यूजन का मतलब ये होता है बैंकों में पैसे को और पैसे देना और बैंक को रिकैपिटलाइज करना, जिसको हम लोग बोल सकते हैं। आपने सरकार की एक स्कीम सुना होगा इंद्रधनुष करके, जिस जिसके तहत बैंकों को बहुत सारे पैसे दिया जा रहा था, रिकैपिटलाइज किया जा रहा था ताकि उनके बिजनेस स्मूथ और सस्टेनेबल हो पाए। ऐसा क्यों हुआ था? क्योंकि जैसे आपको पता होगा एनपीएस जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है उसकी परसेंटेज काफी बढ़ गई थी। सेकेंड स्टेटमेंट ये कह रहा है कि to put the public sector banks in order, the merger of associate banks with the parent State Bank of India has been affected. अब देखिए, कुछ कुछ आ, अभी रिसेंट ईयर्स में आपने देखा होगा इस तरह के खबर या न्यूज देखा होगा कि बहुत सारे बैंकों को मर्ज किया, मर्ज कर दिया गया है। पहले SBI, State Bank of India भी होते थे और उसके एसोसिएट बैंक्स भी होते थे, उन लोगों को भी या उस वो सारे बैंकों को भी मर्ज कर दिया गया है। तो इसके तहत आप ये बोल सकते हैं कि यस, ये जो मर्जिंग का जो प्रोसेस है ये ऑब्वियसली एक बैंक को सही दिशा में लाने के लिए किया गया था।
सेकंड स्टेटमेंट तो सही है, बट जो पहली स्टेटमेंट है वो कैपिटल इन्फ्यूजन तो सरकार करती है, बट जिस तरह की स्टेटमेंट दिया गया है स्टेडिली इंक्रीज्ड, ये कहीं ना कहीं एक एक्सट्रीमिस्ट, सॉरी एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, not extremist, I beg your pardon, extreme statement है। तो पिछले दस साल या लास्ट डिकेड के बारे में बोल रहे हैं, तो ऐसा स्टेटमेंट ये सही नहीं है कि ऐसा नहीं हुआ कि कैपिटल इन, इन, जो इन्फ्यूजन हुई है वो कंसिस्टेंटली या स्टेडिली बढ़ी है, ठीक है। तो आंसर जो है वो सिर्फ सेकंड स्टेटमेंट ही सही है। और एक क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, मर्चेंट डिस्काउंट रेट, ये मर्चेंट डिस्काउंट रेट है क्या? आप सिंपली यदि देखोगे मर्चेंट डिस्काउंट रेट क्या है, आपने देखा होगा जब आप कैश ना पे करके किसी मर, कुछ मर्च, मर्चेंट को यदि आप कार्ड में पे करते हो, डेबिट कार्ड हो गया, तो वो लोग बोलते हैं कि इतना चार्जेस एक्स्ट्रा आपको लग जाएँगे क्योंकि हमें भी बैंकों को देना पड़ता है। तो ये जो मर्चेंट डिस्काउंट रेट है ये क्या करती है, कहीं ना कहीं एक हर्डल होती है, ऑब्स्ट्रक्शन होती है डिजिटल पेमेंट या कार्ड पेमेंट को प्रमोट करने में। तो इसलिए सरकार क्या लेके आए कि जो मर्चेंट रेट हो रही थी उसमें डिस्काउंट दिया जाएगा किसको, मर्चेंट्स को। तो the answer आप देखोगे, the incentive given by the government to merchants for promoting digital payments by their customers through point of sale machines and debit card, जो डी जो ऑप्शन है वो आपकी सही आंसर है। देखिए इस तरह से ई रूपी भी एक सरकार ने इंट्रोड्यूस किया था, ई रूपी भी पूछा जा सकता है क्योंकि डिजिटल कैशलेस पेमेंट को इतना प्रमोट किया जा रहा है, इनकरेज किया जा रहा है, तो जितना भी डेवलपमेंट्स होती है, इनिशिएटिव्स ली जाती है, तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है उसको अच्छे से कवर करने के लिए, क्योंकि कभी भी क्वेश्चन उस पर पूछा जा सकता है आपको। अब दी ई रूपी को देखोगे, ई रूपी एक कैशलेस कैशलेस पेमेंट की सिस्टम है। इसको क्यों इंट्रोड्यूस किया गया है, जैसे आपने देखा होगा यदि किसी व्यक्ति के पास यदि स्मार्टफोन हो, इंटरनेट सुविधा हो उसमें, या फीचर फोन हो, जो छोटा वाला फोन आता है, पहले जैसे आता था बहुत लोगों के पास, तो अभी नहीं होगा वो चीज, मेजॉरिटी स्मार्टफोन पे स्विच कर चुके हैं, तो वो छोटा वाला फोन आता था, तो वो फोन जिसको हम लोग शायद बहुत जो प्रिपरेशन के दौरान जो बच्चे यूज करते हैं ताकि डिस्ट्रैक्शन कम हो, तो वो सारे फोन पे भी ये फैसिलिटी, ये सुविधा उपलब्ध की जा रही है। कैसे? तो सपोज कोई इंडिविजुअल जो आ, सरकार की इस फैसिलिटी को या लाभ उठाना चाह रहा है, तो उसको सपोज मान लीजिए एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, कोई हेल्थ इश्यूज है, वो कोई हॉस्पिटल में अपना ट्रीटमेंट कराने के लिए जा रहा है, तो वो क्या करेगा, हॉस्पिटल में वो एक ट्रीटमेंट अपना कराएगा, जो पेमेंट देने की बारी आएगी उसको सरकार एक पर्टिकुलर स्कीम के तहत एक क्या भेजे होंगे, क्यूआर भेजे होंगे, उसके चाहे स्मार्टफोन हो, चाहे वो आप बोल सकते हो कि फीचर फोन हो, या एक एसएमएस उसके पास आया होगा, जिस एसएमएस को दिखा के वो अपनी पूरी फीस जो है माफ किया जा सकता है, क्योंकि सरकार एक बैंकों के थ्रू ये एसएमएस और क्यूआर कोड क्या करेंगे, जारी करेंगे, जो कि बेनिफिशियरी के नंबर पे जाएगा, वो चाहे स्मार्टफोन हो या चाहे फीचर फोन हो, उसको दिखाकर वो पैसे सीधा किसके खाते में चला जाएगा, उस हॉस्पिटल जहाँ से वो ट्रीटमेंट कराया है। तो वहाँ पे कस्टमर या जो बेनिफिशियरी है, जो लाभार्थी है, उसका कोई एंगेजमेंट नहीं है, उसको बस क्या करना है, सिर्फ अपना क्यूआर और मैसेज जो सरकार की तरफ से आया हुआ है उसको दिखाना है उस हॉस्पिटल में। ठीक है, तो ये होती है आपकी ई रूपी। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। यदि आप थोड़ा डिटेल देखना चाहोगे तो ये ई रूपी को डेवलप कौन किया है, एनपीसीआई, जो National Payments Corporation of India, association with the Department of Financial Services, National Health Authority, Ministry of Health and Family Welfare, partner banks मिलकर इस ई रूपी को लॉन्च किया है। ठीक है, तो आप और भी फैक्ट्स थोड़ा बहुत देख सकते हैं। E rupee can be issued only by banks authorized by the RBI to issue prepaid payment instruments and who are participating as the payment service providers in the UPI ecosystem. ठीक है, तो ये कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन से मोटा मोटी जो कॉन्सेप्ट है मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं और एक सवाल के ऊपर। ये सवाल है मार्जिनल कॉस्ट ऑफ फंड्स के ऊपर, बेस्ड लेंडिंग रेट। अब ये जो दोनों स्टेटमेंट दिया हुआ है, this guidelines help improve the transparency in the methodology followed by banks to determining the interest rates on advances. एक तो ये पहला स्टेटमेंट है। दूसरा क्या है, ensure availability of bank credit and interest rates which are fair to the borrowers as well as the banks. अब ये देखिए, इससे जुड़ा हुआ एक कॉन्सेप्ट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। ये जो जुड़ा हुआ एक कॉन्सेप्ट है वो है मॉनेटरी ट्रांसमिशन। ये मॉनेटरी ट्रांसमिशन होती क्या है, बहुत ही इजी लैंग्वेज में यदि आपको बताऊँ, आपने इस चीज को ध्यान दिया होगा, जब आरबीआई क्या करती है, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा देती है, ये रेपो रेट बढ़ा देती है, तो कमर्शियल बैंक इमीडिएटली क्या करते हैं, जो लोन की रेट है, आपने आपके पेरेंट्स ने यदि कुछ लोन लिया होगा बैंकों से, आप उनको पूछ सकते हो, जैसे ही रेपो रेट बढ़ाती है आरबीआई, वैसे ही कमर्शियल बैंक्स क्या करते हैं, उस लोन पे इंटरेस्ट बढ़ा देते हैं। बट मान लीजिए यदि आरबीआई कम करती है रेपो रेट, तो क्या उतने ही फास्टर, उतने ही इक्विवेलेंट रेट में कम होती है? वो भी एक सवाल आप पूछ सकते हो, लेकिन आंसर आपको मिलेगा, जवाब मिलेगा नहीं। आरबीआई कम करने से ये कमर्शियल बैंक्स जहाँ से कंज्यूमर लोन लेता है वो कम नहीं करते हैं। क्यों नहीं कम करते हैं? उनका ये कहना है हमारे बहुत सारे खर्च है, ऑपरेशनल कॉस्ट है, कई सारी चीजें हैं बैंकों को वो बियर करना पड़ता है, इसलिए हम उसको कम नहीं कर सकते। पहली बात। दूसरी बात ये भी होता है कि आप ये बोल सकते हो कि तो फिर इसको, इसकी, इसको कैसे इंप्लीमेंट किया जाए, जो बेनिफिशियरीज हैं, कस्टमर्स हैं, उनको कैसे लाभ मिले। आप ये सिंपली बोल सकते हो कि सिंपल एक सिस्टम हमें डेवलप करना होगा जिसमें ट्रांसपेरेंसी रहे। जैसे ही आरबीआई उसको क्या करेगी, कम करेगी इंटरेस्ट को, वैसे ही बेनिफिशियरीज के लिए भी बैंकों को भी कम करना होगा। इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, मॉनेटरी ट्रांसमिशन बोलते हैं। तो ये जो जितने सारे इंस्ट्रूमेंट सरकार लेके आ रहे हैं उसका बस, बस यही मकसद है, ट्रांसपेरेंसी बढ़े और इजी क्रेडिट फैसिलिटी हो किसके लिए, कस्टमर के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आंसर यदि देखोगे दोनों ही स्टेटमेंट सही है। अब देखिए एक सवाल ये भी है सर्विस एरिया अप्रोच करके। ये सर्विस एरिया अप्रोच 2019 जो 19 में पूछा गया था, ये किससे रिलेटेड है? ये आंसर इसकी है लीड बैंक स्कीम। इसको मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देता हूँ। सर्विस एरिया अप्रोच ये है, जितने सारे बैंक ब्रांचेस है जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ऑपरेट करती है, सबको एक एक एरिया डिसाइड किए दे दिया गया है। और ऑलमोस्ट आप ये बोल सकते हो जिस डिस्ट्रिक्ट में जो बैंक की ब्रांच ऑपरेट कर रही है उस डिस्ट्रिक्ट उसको दे दिया गया है। उस डिस्ट्रिक्ट में सोशियो इकोनॉमिक ओवरऑल डेवलपमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी उस बैंक की ब्रांच को दे दिया गया है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, सर्विस एरिया अप्रोच। किसके अंदर में आता है? ये आता है लीड बैंक स्कीम के अंडर में आता है, जो आंसर आपकी बी है। लीड बैंक स्कीम मतलब वो बैंक लीडरशिप ले रही है, लीड कर रही है इस सर्विस एरिया अप्रोच या उस जगह को ओवरऑल डेवलप करने में और सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट करने में। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के ऊपर। इसी तरह कुछ सवाल आपके सामने हम लेके आएँगे। आपको वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताएँ और लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। धन्यवाद।